हलो दोस्तो मेरा नाम गीता राजपूत है और मेरे चैनल में आपका बहुत-बहुत सोगत है तो दोस्तो आज हम भूनने जा रहे हैं लैसुन वहसे तो कच्चा लहसुन कई लोग खाते होंगे उसके भी अपने फायदे हैं लेकिन भूना हुआ लहसुन खाना भी आपके लिए किसी वरदान से कम नहीं है दोस्तो इस तरह से भून कर लहसुन बच्चों को खिलाईए उन्हें कभी भी सर्दी जुकाम वह खांसी नहीं होगी और ना ही नाग बहने की सिकायत होगी सबसे मज़े की बात तो यह है कि भूना हुआ लहसुन बच्चे खाते बड़े चाओ से हैं अगर रोजाना तिन से चार कली भूना हुआ लहसुन सुबह और साम को सोते वक्त बच्चों को खिलाया जाए तो वे बार बार बीमार नहीं पढ़ते हैं इसके खाने से रोगों से लड़ने की छमता बढ़ती है हड़िया मजबूत होती है और वे जल्दी चलने फिरने लगते हैं इससे गैस भी नहीं बनती है और पेट भी दूरुस्त रहता है ये भुना हुआ लहसुन बच्चों से लेकर बढ़ों तक सब के लिए बहुत ही फायदे मन्द है खास कर इसे रात में खाने से सरीर को कई फायदे होते हैं भुना हुआ लहसुन आपके दिल को फिट रखता है हाई बलड प्रेसर के मरीजों को भुना हुआ लहसुन जरूर खाना चाहिए। रात को सोने से पहले इस तरह से घून कर लहसुन खाने से सरीर में मौजूद विसाले तत्तो पेसाप के माध्यम से बाहर निकल जाते हैं। दोस्तो इस तरह से लहसुन खाकर आप खुद को कई रोगों से बचाय रख सकते हैं। इसके खाने से आपका मेटबॉलिज्म तेजी से काम करता है। जिससे वजन कम होने के साथ साथ डाइबटीज भी कंट्रोल होता है। और इससे सांस समंदी समस्या भी दूर होती है। हाई कोलेस्ट्रॉल के मरीजों के लिए ये बहुत ही फायदेमंद है। इसके सेवन से जोणों के दर्द में भी राहत मिलती है। दोस्तो भुना हुआ लहसुन खाने से सरीर की रोग प्रतिवोधक छमता बढ़ती है। और कैंसर जैसे गंभीर रोग से सरीर को लड़ने मे मदद मिलती है। जब इस तरह से लहसुन भुन जाए तो गैस को बंद कर दें और ठंधा होने के लिए छोओ दें। जब ठंधा हो जाए तो इस तरह से छील कर खाएं। ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। दिल्कुल भी कड़वा नहीं लगता है। इसलिए यही काम ना है कि आप सौस्त रहें और खुस रहें। धन्वा दोस्तों।